अलो दोस्तों सु आज मैं आपको लास्ट टेन डेज स्टडी प्लैनर ऑफ नीप के बारे में तरह बताना है जा रहा हूँ कि कैसे क्या करें देखिए जब लास्ट देन आपके पास बचे तो कुछ चीजे जो आप कीजिए और कुछ चीजे जो मत कीजिए कुछ क्यार में सबसे पहले में आपको डिसक्रस करना है जैसे कि डिवोट अपने आपको कर लेजिए शिक्स आवर तो बाहर करना है उससे कम प्लीज मत कीजिए क्योंकि यह आपके फुल केरियर के बाड़ में है जब आपको मैं रिक्रिष्ट करता हूँ कि अगर आप नीट दे रहे हैं और अगर अच्छा कॉलेज आपको मिल जाता है तो 100% आपका लाइक जाना एकदम अच्छा हो जाएगा है तो आप सोच नहीं सकते इतना अच्छा हो जाएगा कुछ ही दिन में अगर आपको अच्छे कॉलेज मिलने का सबसे अद्वांटेस का है कि आप आप अटमेटिकली इंडिपेंडेंट हो जाते हैं अब जैसे पासवट होते है कॉलेज से आपको कच्छी तहीं नहीं तो आप सेटल होई जाएगी अच्छे से एक ड अगर आपको माकस आए कि नहीं आए वो आपको समझने आए गया कि यहां इस टेस्ट देने से हमको इतना तो माकस आ रहा है तो इतना तो आपको आइडिया आ जाएगा कि यह आपको इतने माकस दे रहे हैं हैंस डेफिनिल्टी आपका रिजल्ट होने वाल है आपको यह भी सुझेस्ट करूंगा कि अगर आपको नहीं माकस आ रहा है तो पर भी आप कॉंफिडेंस अपने आप में जगाया रखें क्योंकि उससे क्या होगा कि आपको नहीं भी जो चाप्टर आते लेगा नहीं भी मिज़े है मेरा बहुत सारा यह तिखा होगा एक्रेश स्टून्स में टोंके शेर खरन से गटीम मोटीवेट हो गए तो उनको मोटीवेट करते करते एक्जाम निकल जाती है वह तो क्याईस साल सब्सक्षिक्त मोटीवेटेट पट्ट डू मोर्धन 7 वाड़े अट अट कि इसमें भी आपको यह मैं सर्जिस्ट करूंगा कि इसमें कम से कम तीन आर्स का तो गाप रहना ही चाहिए तो तीन गंटे के लिए मीनिमा आप पहाई कीचे ही उसके बाद ही ब्रेक लिए ऐसा नहीं कितने स्टुइंट का गया रहता है कि ए गंटे के बना है ब्रेक 100 गंटा मेरा ब्रेन क्योंकि आप इतने दिन काम फिल्ड में तो आप इनहां सो जाता है वह अदग चीज़ है लेकि मैं जो टॉपिक कर रहा हूँ वह फिर से कर अपकर उसको क्योंकि मैं अभी खुद भी जब पढ़ने जाता हूँ तो मैं अगर एक गंटे में वह टॉपिक करता तो मैं करें कि आपका माइड डाइबर हो जाता है फिर से आप आप 15-15 मिनट के शुच्टन के आदा गंटा जाता है वही चीज़ को फिर से अपने माइड को कंसंट्रेशन कें वही इंपोर्टन अब अब रहें करेंगे अपन आ अन्यार निकल गया फिर आप अर किजे अव लेट अब बात करते हैं कि क्या नहीं कहना चाहिए डॉन्ट श्टार्ट श्टरिंग चप्टर फर्म स्क्राइच देगे कितने आपका ऐसे चप्टर रही गए होंगे बहुत सारे श्टुनिट के कि जो आप कुछ नहीं जादा किया होगा उसमें बहुत सारे श्टर रह जाते हैं मैं के निक्स के रह जाते हैं बहुत पीछ चप्टर में हो सकता है आपका 11 का 12 का बहुत अपने कुछ जाद अच्छा नहीं हो पाया होगा में भी कोई रिजिन को जिससे पिर महार पर के होंगे का दो टो फूक जादा से जादा से ज्यादा के तो आपको सज्ट्रेस्ट कोईए कि उसी पर फूकस जादा से ज्यादा फूकस कीजिए तिम जाकर वह सब चैप्टर कीजिए जिसमें आपकंपने कुछ नहीं किया एवन लास्टेस में तो कुछ मत कीजिए घुजा से ओपर से देखिए फॉर्मला लैट सो किया don't refer too many books एक ही दो जो बुक्स है उसी पर वो लास्ट फोकस करें क्योंकि 10 तरह को भूक थीगा, 10 तरह का कॉंसेप्ट रहेगा उसमें 10 तरह का कन्फुज हो जीएगा okay don't restrict to single subject, birthday और all day आप बैलन्स करके चलेगे यह समें physics में किया, chemistry किया, biology किया तो इनों ही आपका होना चाहिए टेवाइड है so last में तो आपको मैं यह रिकमेंट करूँगा कि 8-9 आपका स्लिक होना चाहिए वो जो सुब time pass है but let's come to the main topic जो कि activity charged है last seven days के लिए so देखिए उसमें क्या करना है आपको कि physics में, chemistry में और biology में 2-2 hours से जाद दीजिए जिसका जितना strength है अपना strength के बाहर नहीं हो पाएगा तो फिर मत कीजिए क्योंकि उससाब बीमार पर जाएगा और जो होना चाहिए था 10 दिन वह भी नहीं हो पाएगा या फिर जादे tired हो जाएगा तो अगली दिन नहीं कर भाएगा तो हाँ आपना limit जाद लिजिए कितना है उससे limit से भाह मत कीजिए लेकिन limit तक जरूर कीजिए तो फिर्स डे में आप कवर कीजिए motion in a plane law of motion physics है chemistry में स्टार्ट कीजिए chemical bonding जो कि वहुत इंपॉर्टन चैप्टर है तो देखिए सबसे इंपॉर्ण क्या है अगर पहले दिन आपने संभाव कर दिया है तो आपके अंदे confidence आजागा आपने आपको खुष्ट भी motivate करने को आपने आपको ट्रीट जीजिए कि नहीं मैंने यह किया कुछ शोटा सा ट्रीट जीज अपना आपको कि शुच् DOMET भी शोटाता है आपको अगर regrets पसंद्ध है आपको आपको speedי पसंद में 순क्रीज अपने को टीज सी चीज़ API सो धै Antonio हो जाईगा next day और इचसे किजिए ठीक है, so let's come back to the next day, so next day मैं I'll suggest you कि thermodynamic oscillation wave और thermal properties of matter ये चार चाप्टर आपको कवर करने हैं सम्हाँ, अगर फिर इस आपने कवर कर लिया, जो आपने इंटर्वल गनाया तो उसमें कैसे भी करें कम्प्लीठी की चास, तब जाएगे फिर biology पर chemistry पर, chemistry पर, I will suggest coordination compound biomolechus, chemistry में आप कम भी time देंगे, second day, चल जाएगे दो चाप्टर एजली हो जाएगा आपका, सफिर biology के है तिन चाप्टर, anatomy of flowering plant, sexual production in plants, principle of inheritance and variance, ये तिन चाप्टर कीजए biology में, ठीक है, फिर थर देस्क का रेखिया, आप आज ही ये electricity और electric field ये सब्सक्राइब, so इसमें आप सब्सक्राइब, electric charge field, capacitance, potential पर चाप्टर कम्प्रीट कर देंगे दोना चाप्र, फिर आप कर लिजे electricity, electricity ये आप circuits थोड़े भू देख लिजे, high level के नहीं, average level के भी देख लिजे, formula सारे देख लिजे, color coding, meter bridge, potentiometer ये से ये ये य अच्छे से, electric field में और potential, capacitance में दो इसर की diagram आप follow किजे, कुछ नहीं, बस रिस से protocol करना है, है न, formula याद कर लिजे, capacitance का c is equal to epsilon, not by d, किस तरह से ये सो formula है, वो very important, electric field, potential का formula याद रखिए, उससे related topics पे objective किस type साहर है, मतलग, mostly steps आते है, charge placed at three corner of the triangle, four corner of the square, इस type के जो प्लीज फ then come back to the chemistry, pre-block elements, circuit medium cover कीजे, organic chemistry में some basic concept है, वो cover के लिचे तीन चैप्टर, then biology में आप लिचे, cells, unit of life, evolution, molecular basic of inheritance, environmental issues, somehow अकर आप तीन देस का कर लेते है, ये तीन देस का, वो एक फोर देस, जैसे आप नहीं कर लेते है, जो कि लास्ट फोर देस का मैं आपको बतारो, okay, moving charge magnetism, जो क is the matter, और some modern physics like semiconductor devices, ये कर लिचे, और chemistry maldehyde ketones, carboxlic acid, alcohol phenol ether, दो चाप्र, और biology में chemical control, integration, human reproduction, microbes in human welfare, ये चार दिन अगर आपने कैसे भी दोस्त कहल लिया, तो मैं आपको बतारो, आप somehow, अगर बोल सकते है कि रीवर को cross करना है, तो उसके आप 50% पहुंच हुआ, वेरी I'll suggest you please, मैं आपको बोलता है, कैसे भी करके ये चार दिन इतना chapter कर आप cover कर लिजाए, ये chapter आपने cover कर लिया, तो आपको मैं बता रहा हूँ, कि आपको life आगे आने वाला काफी easy हो जाएगा, once you crack the exam, definitely, आपको सब examper set करेंगा आपके लिए, ये चार करने से profit का होगा, कि मैं ठीक है, तो which is very important, ठीक है, फिर six to day, seven or eight, तीन देज और करने, आपको कफिर सिव आपको टेह देने, तो six to day पे लिए आपको करने है, तो six to day पे लिए आपको करने है, फिस सिस्टेम हो पार्टिकल सा रोटेशनल मोशन है, एलेक्टोमाग्टिक इन्यक्शन है, वो कर लिज structural organization in elements, strategy for enhancement in food production, then seventh take, आपको लिजे लिए, optics, wave, optics, physics में, यह आप निकल गया, हो गया, फिस सिस्टान आपको, then chemistry में आपको लिए, block element, dnf block, or lux reaction, biology में, region के लिजे, biotechnology, principle and process, biotechnology and application, transport in plants, plant kingdom, 8, आपको लिजे, dual nature of radiation, atom, nuclei, chemistry में के लिजे आप hydrogen, hydrocarbon, halolkins, halorins, organic compounds, containing nitrogen, biology में, animal kingdom, reproduction in organism, circulation of body fluid, digestion, absorption, यह आपने जैसे कर लिया, 9-10 आपको सजेस्ट करूँ आपकी, 3 full length test, और physics chemistry बालोजिए, हाप आपको देना है, finally, the last day, take active rest, engage in activities, to boost your mood, and confidence, be ready with the documents required for your need exam, next day, तो इतने ही आपको करना है, यह गटेन देज, guys, यह जो activity chart है, उन लोगों के लिए है, जिन्होंने साल भर में कुछ तो भी पढ़ाई किया है, उनके लिए नहीं जो skies सटार्ट रोड़े, इतने कम टाइम में आप इतना revision वही कर सकते हैं, जिन्होंने कुछ तो भी किया है, एक अब्रिस ली, ठीक है, तो वहीं, उमीद करता हूँ, मैं आपको यह वीडियो चलागा होगा, helpful होगा आपको, अगर आपको helpful हो, तो please like कीजिए, अपने कुछ आपको फ्रेंड है, अगर आपको तक यह वीडियो चला गया है, तो फ्रेंड से भी share कीजिए, कि लास्टे percentage में कैसे करना है, उनका भी कुछ बहला हुजाए, क्योंकि लोग आपके competitive नहीं है, कोई यहाँ पर competition नहीं है, क्योंकि लाक्स लोग बढ़ते है, आपका friend आपका competition नहीं बन सकते है, ठीक है, आप उसका help करेंगे, साल उसके पासी कुछ ऐसा material लगा होगा, तो वहीं आपक subscribe कर दीजिए का अच्छी बात है, अगर आगे वीडियो में बनाता हूं related to this meat, तो आप कि तक पहुंचे है, और helpful आपको, और हो सके तो share कीजिए आपके अपने friend, अचली, thank you for watching this video, wish of love for your coming channel.